तो दोस्तों, आज नवंबर की 28 तारीख है और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बहुत ही खूबसूरत से इस एक विंटर फ्लावरिंग प्लांट के बारे में। ये जो आप देख रहे हैं इसको chrysanthemum mums या guldaudi बोलते हैं। बहुत ही खूबसूरत सा सर्दियों का एक ये फूल देने वाला पौधा है। लेकिन अगर बात करें तो ये एक परमानेंट प्लांट भी है। अगर आप इसकी थोड़ी सी समर में सही से केयर करें, इसकी देखभाल करें, तो ये पूरा साल आपके गार्डन में बिल्कुल चलता रहता है, हरा भरा रहता है। तो किस तरह से इसको खाद या फ़र्टिलाइज़र देना चाहिए, किस तरह से इसकी देखभाल करनी चाहिए, इस वीडियो में इन्हीं सब टॉपिक्स पर बात करेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और बताता हूँ इसके बारे में सारी जानकारी।
दोस्तों, chrysanthemum या guldaudi एक विंटर का बहुत ही खूबसूरत सा फ्लावरिंग प्लांट है। इसमें आपको नर्सरीज पर कह सकता हूँ कि डेढ़ सौ के लगभग जो है वो डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज देखने को मिल सकती हैं। इसमें बहुत सी जो फ्लावर्स की शेप्स हैं और बहुत से मल्टीपल जो कलर्स हैं वो ईजिली आपको नर्सरीज पर दिखाई देंगे, खास तौर पर सर्दी के मौसम में। वैसे तो ये जो पौधे रहते हैं ये परमानेंट या पेरेनियल प्लांट्स हैं। अगर आप इनको समर में थोड़ी सी केयर करें तो ये पूरा साल आपके गार्डन में बने रहेंगे और हरे भरे भी रहेंगे। लेकिन अगर आप इन पौधों से नई कटिंग्स तैयार करना चाहते हैं, इनकी जो कटिंग्स हैं वो ग्रो करना बहुत ज़्यादा आसान रहता है। अगर आप इनकी नई कटिंग्स तैयार करना चाहते हैं तो उसके लिए जो सबसे सही समय रहता है वो मानसून का समय रहता है। मानसून के समय में अगर आपके पास कुछ एक पुराने पौधे हैं तो उनसे आप नए पौधे तैयार कीजिए। उस समय पर आप एक से कई पौधे आप इनके मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अगर मिट्टी की बात करूं तो इन पौधों को ग्रो करने के लिए सबसे सही जो मिट्टी रहती है वो बिल्कुल वेल ड्रेन्ड मिट्टी रहती है, जिसके अंदर थोड़ा सा मॉइस्चर होल्ड करे लेकिन बहुत ज़्यादा पानी रुके ना, उस तरह की मिट्टी बहुत सही रहती है। जैसे मैंने अपनी एक पीछे पाँच चार दिन पहले एक वीडियो में शेयर किया था, इस प्लांट को ट्रांसप्लांट करते हुए आपको दिखाया था। तो मैंने इसके लिए जो मिट्टी तैयार की थी वो कुछ इस तरह से थी, जिसके अंदर मैंने एक हिस्सा खाद, एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा रेत, सैंड या बजरी कह सकते हैं, और एक हिस्सा जो है वो राइस हस्क लिया था, जिसमें मॉइस्चर तो होल्ड करेगा लेकिन पानी रुकेगा नहीं, पानी देने के साथ साथ ही जो है वो ड्रेन आउट हो जाएगा। जिसने वो वीडियो नहीं देखा उसके लिए वो वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। guldaudi की ये जो पौधे रहते हैं दोस्तों, इन पौधों की अगर हाइट की बात करूं तो इनकी कुछ एक जो वैरायटीज़ हैं वो ड्वार्फ रहती हैं, वो हाइब्रिड रहती हैं, उनकी हाइट एक फीट तक, और जो कुछ एक वैरायटीज़ हैं वो जो लंबी हाइट की रहती हैं, सिंपल वैरायटीज़ रहती हैं, उनकी हाइट तीन फीट तक हो सकती है। तो कह सकता हूं कि इनकी जो हाइट है वो एक से तीन फीट के बीच में वेरी करती है। अगर आपने इस तरह के कुछ पौधे ग्रो किए हैं तो इनके लिए जो सही गमले का चुनाव रहेगा वो आप कोशिश कीजिए कि मिट्टी का गमला लीजिए। अगर आप मिट्टी का गमला ले रहे हैं तो उसके अंदर ये पौधे बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं। और साइज़ की बात करूं तो इन पौधों के लिए आप आठ से लेकर बारह इंच के अपनी वैरायटी के अकॉर्डिंग और पौधे के साइज़ के अकॉर्डिंग जो है वो गमले का चुनाव कीजिए।
अगर आपके पास chrysanthemum या guldaudi के कुछ पुराने पौधे हैं, लास्ट ईयर के पौधे हैं, अगर उनको आपने कटिंग से दोबारा ग्रो नहीं किया तो आपको हो सकता है कि उसके ऊपर कुछ एक जो फ्लावर्स हैं वो कमी में दिखाई दे, उनके ऊपर फ्लावर्स जो हैं वो कम क्वांटिटी में आए। अगर आप इन पर ज़्यादा फ्लावर्स चाहते हैं तो इसके लिए सबसे सही तरीका रहता है कि आप पुराने पौधों की कटिंग कीजिए, कटिंग को ग्रो कीजिए, उनसे नए पौधे तैयार कीजिए। उससे जो आपके प्लांट्स हैं वो फिर से नई ग्रोथ करते हैं और दोबारा से बहुत अच्छी गुच्छे में फ्लावरिंग भी करते हैं। इन पौधों को घना या बुशी बनाने के लिए सबसे सही तरीका रहता है जब भी आपके पौधे जो ग्रोइंग स्टेज में रहते हैं, अभी उनके ऊपर बर्ड्स ना बनी हो, सिर्फ ग्रोथ की स्टेज में हो, आपने नए नए पौधे या तो नर्सरी से लगाए हैं या फिर आपने कटिंग से ग्रो किए हैं, उनकी आप पिंचिंग कीजिए, उनके ऊपर की जो कुछ एक जो टिप्स हैं वो कट कर दीजिए। उससे पौधे जो है वो नीचे से नई ग्रोथ करेंगे और धीरे धीरे एक से जो है वो तीन से चार शूट नई जो है वो डेवलप भी करेंगे। पौधे बहुत जल्दी जो है वो घना बनना स्टार्ट हो जाएंगे। लेकिन बहुत ज़्यादा पिंचिंग करने पर अगर आपके पौधे पर जो कलियां हैं वो बननी स्टार्ट हो चुकी हैं, उस समय पर आप इनकी पिंचिंग करना बिल्कुल बंद कर दीजिए, नहीं तो कई बार ये हो सकता है कि आपका पौधा जो है वो उस साल में फ्लावरिंग ही ना करे। जब chrysanthemum के पौधे ग्रोइंग स्टेज में रहते हैं, छोटे स्टेज में रहते हैं, इनको कोई बहुत जो कह सकता हूँ कि हार्ड या फास्ट या कोई तेज केमिकल फ़र्टिलाइज़र की रिक्वायरमेंट नहीं रहती। इन पौधों को आप जो है वो ऑर्गेनिक फ़र्टिलाइज़र फीड कीजिए, जिसके अंदर आप सीवीड, मस्टर्ड केक या फिर कह सकता हूँ कि ऑर्गेनिक के अंदर आप कंपोस्ट लिक्विड, इन तीन फ़र्टिलाइज़र का आप यूज़ कीजिए। इन तीन फ़र्टिलाइज़र से इन पौधों में जो ग्रोथ है आपको बहुत ही अच्छी दिखाई देगी। अक्सर इन पौधों पर आपको जो कलियां हैं वो सितंबर या अक्टूबर के मौसम में दिखाई देनी स्टार्ट कर देंगी और खिलते खिलते लगभग कह सकता हूं कि नवंबर का मौसम आ जाता है। नवंबर तक इनकी जो कलियां हैं वो पूरी तरह से डेवलप होकर फ्लावर्स में बदल भी जाती हैं और एक बार इनके फ्लावर्स खिलने पर एक महीने तक जो है वो प्लांट पर सर्वाइव भी करते हैं। जैसे जैसे इनके जो फ्लावर्स हैं वो फेड होते रहें, वो मुरझाने लगे, आप इनके फ्लावर्स को कट कर दीजिए। इन प्लांट्स पर जब भी आपको कलियां बनती हुई दिखाई दें, उसके बाद आप इसके जो फ़र्टिलाइज़र को है वो बिल्कुल रोक दीजिए, या फिर कभी कभार आप चाहें तो कंपोस्ट लिक्विड का जो फ़र्टिलाइज़र है वो फिर भी फीड कर सकते हैं, लेकिन कलियां बनने के बाद इस प्लांट को कोई भी खास फ़र्टिलाइज़र नहीं चाहिए होता। अब बात करते हैं इस पौधे पर जो मेन जो डिसीज़ का अटैक होता है या इंसेक्ट या पेस्ट का अटैक होता है। तो इस पौधे पर आपको जो कॉमन अटैक दिखाई देगा, सबसे पहले तो इसकी जो लीव्स हैं वो गलती हुई या जलती हुई दिखाई देंगी। वो कॉमन जो अटैक रहता है वो आपको नीचे की लीव्स में दिखाई देगा, वो फंगस अटैक रहता है। इस पौधे पर आप कोशिश कीजिए इसकी लीव्स के ऊपर बहुत ज़्यादा पानी मत गिराएं, नहीं तो इसकी लीव्स पर जो नीचे की साइड पर आपको फंगस दिखाई देने लगेगा। दूसरा, इसके ऊपर आपको एफिड्स का जो है वो बहुत कॉमन अटैक दिखाई देगा। ब्लैक कलर के छोटे छोटे जो कीड़े हैं आपको इसके ऊपर दिखाई देंगे। उसके लिए आप नीम ऑयल का स्प्रे कीजिए, इसके लिए बहुत ही सही रहता है। प्रिकॉशन के तौर पर आप इसके ऊपर जो है वो 10 से 15 दिन में नीम ऑयल का स्प्रे कीजिए।
उसके अलावा कभी कभार आपको इसके ऊपर कह सकता हूँ कि मिली बग या फिर माइट्स का अटैक भी देखने को मिल सकता है। उसके लिए आप अच्छा सा कोई जो है वो माइटी साइड का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप प्रिकॉशन के तौर पर पहले से ही इसके ऊपर जो है वो नीम ऑयल का 10 से 15 दिन में या महीने में एक बार भी स्प्रे करते रहेंगे तो इसके ऊपर जो किसी भी तरह का इंसेक्ट या पेस्ट का जो अटैक है वो बहुत ही कम रहेगा। तो बस दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। फिर किस दिन मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.